Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने यह कबूल किया है कि शिक्षक भर्ती की सूची में कुछ तकनीकी विसंगतियाँ हुई हैं, जिसकी वजह से कम गुणांक के जो अभ्यर्थी हैं उनका चयन हो गया है और अधिक गुणांक के अभ्यर्थी सूची से बाहर हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला है, जिसमें से इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर शिक्षकों को नियुक्ति पत्र मिलना था। इस हेतु 14 और 15 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के पचहत्तरों जनपद में अभ्यर्थियों की काउंसलिंग हुई और उसके बाद 16 अक्टूबर को उन्हें नियुक्ति पत्र वितरित किया गया। इस दौरान ये पाया गया कि काउंसलिंग की प्रक्रिया में ही अधिक, जी हाँ दोस्तों, काउंसलिंग की प्रक्रिया में जो अधिक गुणांक के विभिन्न जनपदों में कैंडिडेट थे, जब वो काउंसलिंग की प्रक्रिया में प्रतिभाग करने के लिए गए तो उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। वो काउंसलिंग प्रक्रिया की सूची में उनका नाम शामिल ही नहीं था, जबकि कम गुणांक के जो कैंडिडेट थे उनका नाम शामिल था। लिहाजा उन्होंने हाई कोर्ट की शरण ली। अब हाई कोर्ट में ये बात सामने आई है, सरकार ने ये स्वीकार किया है कि जो सूची थी वो एनआईसी के सॉफ्टवेयर से तैयार हुई थी। पूरा का पूरा उनहत्तर हज़ार का जो शिक्षक भर्ती का सूची था उसी के माध्यम से तैयार हुआ था। कहीं ना कहीं कोई तकनीकी विसंगति हुई है जिसे हम शॉर्ट आउट कर लेंगे और इस प्रोसेस में जो कम गुणांक के कैंडिडेट हैं उनका इस शिक्षक भर्ती से बाहर का रास्ता तय किया जाएगा और जिनका अधिक गुणांक है उन्हें शामिल किया जाएगा। इसमें दोस्तों कम गुणांक के जो कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन हो गया है उन्हें तकलीफ ज़रूर होगी, लेकिन दोस्तों अधिक गुणांक के जो कैंडिडेट हैं उनको न्याय मिलना चाहिए, ये भी वाजिब है। आते हैं पूरी की पूरी न्यूज़, पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन से आपको रूबरू कराते हैं। दोस्तों ले चलते हैं आपको प्रयागराज और उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर चयन मामले में एनआईसी से जवाब मांगा जा रहा है कि आखिर कम मेरिट के लोगों को नियुक्ति मिलने का आरोप क्यों लग रहा है। इलाहाबाद हाई कोर्ट में चल रही सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से कोर्ट को बताया कि एनआईसी में सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ अनंतिम सूची से शीर्ष कोर्ट के निर्देश पर इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों के सापेक्ष नई सूची जारी की है।
संजय कुमार यादव व अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई कर रहे न्यायमूर्ति श्री अजीत कुमार ने महाधिवक्ता से पूछा कि शिक्षक भर्ती में अधिक मेरिट वालों की अनदेखी करके कम मेरिट वालों का चयन किया गया है। इस पर महाधिवक्ता ने कहा कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ओएमआर शीट के मूल्यांकन से लेकर अनंतिम चयन सूची तक मैनुअल नहीं बनी है। शीर्ष कोर्ट के आदेश पर इकतीस हजार छः सौ इकसठ पदों पर चयन करने में भी एनआईसी ने सॉफ्टवेयर के जरिए अनंतिम सूची तैयार की है। इसमें सड़सठ हजार आठ सौ सड़सठ की सूची से ही अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। जब जून माह में सड़सठ हजार अभ्यर्थियों की सूची जारी हुई थी तब कोई विवाद नहीं था, उसी से यह भी रिजल्ट बना है। तो इसमें कम मेरिट पर चयन कैसे हुआ, इस पर एनआईसी से जवाब मांग रहे हैं। महाधिवक्ता ने कहा कि यदि कोई गड़बड़ी मिलती है तो कार्रवाई करेंगे। उन्होंने कहा कि एनआईसी से रिपोर्ट आने में दो हफ्ते का समय लगेगा। याची पक्ष से अधिवक्ता श्री अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी, अनिल सिंह बिसेन आदि का कहना था कि नियुक्ति पत्र देने के लिए जारी की गई सूची में बहुत से ऐसे मामले हैं जिनमें कम गुणांक वालों को नियुक्ति पत्र दिया गया है, जबकि अधिक गुणांक पाने वाले चयन प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं। इससे पूर्व पूर्व कोर्ट ने राज्य सरकार से इस विसंगति के बारे में जवाब मांगा था। मामले की अगली सुनवाई 17 नवंबर को होगी। संजय कुमार यादव व अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई कर रहे न्यायमूर्ति अजीत कुमार ने एडवोकेट जनरल से उनका यह बयान दर्ज करने की बात पूछी। तो दोस्तों, एडवोकेट जनरल यानी महाधिवक्ता से उनका बयान दर्ज करने की बात पूछी तो उन्होंने इस पर सहमति दे दी और कहा कि सूची जारी करने में एनआईसी व बेसिक शिक्षा परिषद के स्तर से हुई गलती को सुधारा जाएगा तथा कम गुणांक वालों को दिए गए नियुक्ति पत्र निरस्त कर अधिक गुणांक को पाने वालों का चयन किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ इंपॉर्टेंट बात है कि महाधिवक्ता ने स्वीकार किया है कि मेरे इस बयान को आप दर्ज कर लें। एनआईसी व बेसिक शिक्षा परिषद से अगर कोई गलती है तो उसे हम रेक्टिफाई करेंगे, उसको हम सुधार लाएंगे। और अगर ऐसा मामला प्रकाश में आया है कि कम गुणांक वाले सेलेक्ट हो गए हैं, अधिक गुणांक वाले बाहर हो गए हैं, तो हम कम गुणांक वालों को बाहर का रास्ता दिखाएंगे और अधिक गुणांक वालों का हम सेलेक्शन करेंगे। याचियों के अधिवक्ता श्री अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी, अनिल सिंह बिसेन आदि का कहना था कि नियुक्ति पत्र की जारी सूची में कई ऐसे मामले हैं जिनमें कम गुणांक वालों को नियुक्ति पत्र दे दिए गए हैं, जबकि अधिक गुणांक वाले चयन से बाहर हो, हो गए हैं। इससे पूर्व कोर्ट ने राज्य सरकार से इस विसंगति के बारे में जवाब मांगा था।
तो दोस्तों, आने वाले समय में आप ये मान के चलें कि जिनके गुणांक कम हैं और वो लकली इसमें सेलेक्ट हो गए हैं, दोस्तों उनके ऊपर गाज गिर सकती है। वो अपने आप को अभी से ना माने कि उनका सिलेक्शन हो गया है। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पर कमेंट करना। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.